हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी अच्छी लंबाई में नज़र आ रही हैं। सभी फिंगर्स के बीच में आपको कुछ गैप्स भी नज़र आएंगे। आप देख सकते हैं जैसे इन दोनों फिंगर्स के बीच में आपको एक फेयर गैप नज़र आएगा। कुछ इसी तरह के गैप्स आप इनकी बाकी की फिंगर्स के बीच में भी क्लियरली नोटिस कर सकते हैं। इस तरह के गैप्स का होना नेटिव को काफ़ी ज़्यादा इंडिपेंडेंट नेचर का बनाता है, और ख़ास तौर पर जब इन दोनों फिंगर्स में सूर्य और बुध की फिंगर के बीच में बिल्कुल क्लियर गैप मौजूद हो तो ऐसे व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा इंडिपेंडेंट स्वभाव के होते हैं, अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं और जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। साथ ही साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं कि शनि फिंगर की लेंथ को काफ़ी अच्छी लंबाई में शनि फिंगर नज़र आ रही है। शनि फिंगर का अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी हार्ड वर्किंग नेचर का होगा, एक अनुशासन प्रिय और डिसिप्लिन टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। और अगर हम इनकी बाकी की फिंगर्स की बात करें तो आपको हल्का सा झुकाव नजर आएगा अंदर की तरफ, कुछ इस तरह से इनकी बाकी की फिंगर्स आपको शनि फिंगर की तरफ झुकती हुई नजर आएंगी। इस तरह का झुकाव शनि फिंगर की तरफ होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के मन में थोड़ी वैराग्य की भावना भी रह सकती है। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप देखेंगे इनकी हथेली में यह दूसरी सबसे लंबी फिंगर है। अगर हम इसकी लंबाई को कंपेयर करते हैं तो यह फिंगर हमें इंडेक्स फिंगर के मुकाबले ज़्यादा लंबी नज़र आएगी। इस फिंगर का अधिक लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी क्रिएटिव नेचर का रहेगा, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ ऐसे व्यक्ति के भीतर देखी जा सकती हैं। साथ ही साथ जिनकी सूर्य फिंगर ज़्यादा लेंथ में होती है ऐसे नेटिव थोड़े रिस्क टेकर टाइप के स्वभाव के होते हैं, जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते।
कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क लेने की रुचि इनके भीतर रहती है। अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर सकते हैं जहाँ पर लॉस की संभावनाएँ भी हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीज़ों में इनका झुकाव रह सकता है। अगर हम इनकी इंडेक्स फिंगर की बात करें तो यह फिंगर यहाँ पर हमें अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। भले ही यह सूर्य फिंगर से थोड़ी शॉर्ट है, लेकिन बिल्कुल स्ट्रेट, काफी थिक फिंगर यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिस वजह से अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना रहने वाला है। काफी स्ट्रॉन्ग लीडरशिप क्वालिटीज ऐसे नेटिव की देखी जा सकती हैं। मरकरी फिंगर की बात की जाए तो बहुत ही अच्छी लेंथ में इनकी मरकरी फिंगर आप यहाँ पर देख सकते हैं। मरकरी फिंगर लंबाई में सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज को क्रॉस करती हुई नजर आ रही है। भले ही यह फिंगर थोड़ी सी लो सेट है, उसके बावजूद भी यह फिंगर लेंथ में इनके सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक पहुँचती हुई, जिसकी वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी बेहतर रहते हैं, काफी अच्छी कैलकुलेशंस करने की कैपेबिलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। एक स्ट्रॉन्ग बिजनेस एक्यूमेन ऐसे व्यक्ति का रहता है जिनकी मरकरी फिंगर अच्छी लेंथ में नजर आए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आती हुई, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी जो मरकरी, इनका माउंट जो मरकरी फिंगर है थोड़ा नीचे से शुरू होती है बाकी फिंगर्स के मुकाबले। आप देखेंगे यह फिंगर आपको थोड़ा नीचे से शुरू होती नजर आएगी, जिसे हम लो सेट फिंगर कहते हैं। और मरकरी फिंगर का लो सेट होना नेटिव को थोड़ी शाई नेचर दे सकता है। अदरवाइज अगर देखा जाए तो उनके माउंट्स यहाँ पर काफी अच्छी पोजीशन में नजर आ रहे हैं। खासतौर पर हम उनके मरकरी माउंट की ही बात करें तो आप देखेंगे थोड़ा क्लोजअप में यह एरिया, यानी जो सबसे छोटी फिंगर के नीचे का एरिया है, मरकरी का एरिया काफी उठा हुआ है। इस वजह से नेटिव का स्ट्रॉन्ग बिजनेस एक्यूमेन रहता है। इस माउंट के ऊपर आपको कुछ इस तरह की छोटी-छोटी खड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी। ऐसी रेखाओं का इस माउंट के ऊपर होना नेटिव को एक बहुत अच्छा सलाहकार बना सकता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की मदद करने वाले होते हैं, अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती है। साथ ही साथ ऐसी खड़ी रेखाएं होने से एक स्ट्रॉन्ग बिजनेस एक्यूमेन ऐसे व्यक्ति का देखा जा सकता है। सूर्य की बात की जाए, सूर्य फिंग, सूर्य का जो माउंट है बिल्कुल फ्लैट नजर आ रहा है। सूर्य की जो रेखा है यह आपको कटती हुई नजर आएगी, जिस वजह से यश मिलने में कमी हो सकती है। अगर यह माउंट फ्लैट हो या दब रहा हो और साथ ही सूर्य रेखा अगर कट जाए तो इसकी वजह से नेटिव दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, कितनी भी मदद कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाती, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। अगर हम इनके शनि पर्वत की बात करें तो शनि का माउंट भी आपको यहाँ पर फ्लैट नजर आएगा, ना ही बहुत ज्यादा उभरा हुआ ना ही दबता हुआ, लेकिन शनि रेखा यहाँ पर ब्रोकन नजर आ रही है।
आपको बताना चाहूँगा, शनि रेखा हम भाग्य रेखा को कहते हैं और यह रेखा हथेली में नॉर्मली आपको चंद्र पर्वत की तरफ से या जीवन रेखा के आसपास से शुरू होती नजर आएगी। जैसे यहाँ से अगर कोई रेखा शुरू होती है और इस तरह से बिना रुके यहाँ तक पहुँच जाती है, ऐसी एक लंबी रेखा जैसी ये ब्लू कलर में मैंने ड्रॉ की है, ऐसी रेखा अगर हाथ में मौजूद हो तो यह व्यक्ति को बहुत ही कंफर्टेबल लाइफ देती है, इसे हम भाग्य रेखा कहते हैं। लेकिन, लेकिन अगर यह रेखा बीच-बीच में आपको ब्रोकन नजर आए तो लाइफ में अप्स एंड डाउन्स रह सकते हैं। जैसे आप देखेंगे इनके हाथ में इस एरिया से थोड़ी हल्की रेखा शुरू होती है और यह रेखा आगे चलकर यहाँ पर आकर रुकती हुई, इसके बाद से आप देखेंगे यह रेखा डबल होती हुई और यहाँ पर भी आपको कुछ छोटी-छोटी ब्रांचेस के रूप में यह रेखा नजर आएगी। इस तरह की ब्रोकन और लैडर टाइप फॉर्मेशन की भाग्य रेखा को अगर हम एनालाइज करें तो इस तरह की रेखा जीवन में काफी उतार चढ़ाव देती है और साथ ही साथ आपको कुछ और रेखाएं इसको काटती हुई भी नजर आएंगी। जब यह भाग्य रेखा कटती है तो इस वजह से जीवन में अप्स एंड डाउन्स का सिलसिला बना रहता है। और खास तौर पर आप देखेंगे इनके हाथ में आपको माइंड लाइन के ऊपर से, यह जो है माइंड लाइन है, इसके ऊपर से आपको यह रेखा डबल होती हुई नजर आएगी। यहां से दो रेखाएं आप देख पाएंगे। इस तरह से दो रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि लगभग 36 के आसपास की एज से, क्योंकि हार्ट लाइन, माइंड लाइन के ऊपर से नेटिव की जो एज है वो 36 वर्ष की देखी जा सकती है। जिन लोगों की हथेली में मस्तिष्क रेखा के ऊपर इस तरह से डबल भाग्य रेखा नजर आए, ऐसे व्यक्ति 36 वर्ष की एज के बाद बहुत अच्छी तरक्की पाते हैं। एक साथ एक से अधिक काम करने की काबिलियत इनके भीतर आ जाती है और एक से अधिक सोर्स ऑफ इनकम 36 की एज के बाद ऐसे व्यक्ति के जीवन में बन जाते हैं। अगर हम इनके गुरु पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यह जो एरिया है गुरु पर्वत का एरिया है। उभरा हुआ बृहस्पति माउंट नेटिव को काफी नॉलेजेबल बनाता है, एक स्पिरिचुअल टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। साथ ही साथ यहाँ पर अंगूठे के ऊपर आप देख पाएंगे एक बहुत ही क्लियर बुद्धाजाई का चिन्ह इनके हाथ में बनता हुआ। इस तरह का बुद्धाजाई का चिन्ह हाथ में होना नेटिव को बहुत अच्छी सिक्स सेंस देता है। ऐसे व्यक्ति आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास बहुत अच्छे से लगा पाते हैं। यह बुद्धाजाई होने की वजह से पूर्वानुमान की क्षमता बहुत स्ट्रांग रहती है, जिसे हम सिक्स सेंस कहते हैं, छठी इंद्री ऐसे व्यक्ति की सक्रिय देखी जा सकती है। गुरु पर्वत के ऊपर प्रोग्रेस लाइंस का होना नेटिव को काफी लकी बनाता है। आप यहाँ पर देखेंगे यह जो रेखाएं नीचे से ऊपर की तरफ चल रही हैं, जैसे आप कुछ इस तरह की रेखाएं देखेंगे जो इनकी जीवन रेखा से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ती हुई, और खास तौर पर अगर यह रेखाएं गुरु पर्वत के ऊपर पहुंच जाती हैं तो इन्हें प्रोग्रेस लाइंस का नाम दिया जाता है। और ऐसी प्रोग्रेस लाइंस का होना जीवन में निरंतर प्रोग्रेस दिलवाता है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में काफी अच्छा धन कमा पाने में कामयाब हो जाते हैं। बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की, तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से आगे बढ़कर दो भागों में बढ़ती हुई, इस तरह का चिन्ह जिसे हम विष्णु सिंबल कहते हैं, इस एरिया में विष्णु सिंबल का बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव अपने जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाएगा, लेकिन यह तरक्की व्यक्ति को तभी मिल पाती है जब ऐसा व्यक्ति ईमानदारी के रास्ते पर चलता है। अगर ऐसा नेटिव जिसके हाथ पर विष्णु चिन्ह हो, गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करने लगे, तब जीवन में बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है। ओवरऑल हार्ट लाइन काफ़ी कर्व्ड है, जिसकी वजह से एक इमोशनल और केयरिंग टाइप की पर्सनैलिटी रहने वाली है। इस एरिया में आकर हार्ट लाइन का शैलो होना नेटिव को लेटर एज में चलकर थोड़ी दिक्कतें दे सकता है। शैलो हार्ट लाइन होने की वजह से नेटिव को ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कतों का सामना लेटर एज में चलकर करना पड़ सकता है। हार्ट लाइन पर नीचे की तरफ़ डाउनवर्ड ब्रांचेस का होना, जैसे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की ब्रांचेस आप देख सकते हैं इनके हाथ में, ऐसी ब्रांचेस का होना अच्छा नहीं माना जाता। ऐसी ब्रांचेस होने से इमोशनल सेटबैक्स नेटिव को मिल सकते हैं। कई बार उन्हीं लोगों से धोखा मिलता है जिनके ऊपर बहुत अधिक ट्रस्ट हो। बात करते हैं इनकी माइंड लाइन की, तो आप देखेंगे यह इनकी जो माइंड लाइन है काफ़ी अच्छी लंबाई में है और जीवन रेखा से हटकर चल रही है। यह जो जीवन रेखा है यह इस तरह से गुलाई में चलती है। जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा के बीच में आपको गैप नजर आएगा। इस तरह का गैप इन दोनों रेखाओं के बीच में होना दर्शाता है कि नेटिव का स्वभाव काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट होगा, थोड़ा जिद्दी नेचर भी कहा जा सकता है, जिस वजह से नेटिव को कई बार रिलेशनशिप्स में भी दिक्कतें आती हैं। इस तरह का दोनों रेखाओं के बीच में गैप होना नेटिव की प्रोग्रेस के लिए अच्छा माना जाता है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति की डिसीजन मेकिंग काफी फर्म होती है। ऐसे व्यक्ति अपने खुद के डिसीजन लेने में काफी सक्षम होते हैं। लंबी मस्तिष्क रेखा का होना काफी अच्छी मेमोरी देता है, लेकिन कई बार यही अधिक मेमोरी नेटिव को थोड़ा तनाव और स्ट्रेस भी दे सकती है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति पुरानी बातों को नहीं भूल पाते, जिस वजह से थोड़ा स्ट्रेस रहने की संभावनाएं रहती हैं। यहाँ पर आप देखेंगे एक बहुत अच्छा ट्रायंगल आपको बनता हुआ नजर आएगा, जिसको हम धन त्रिकोण कहते हैं। इस तरह का ट्रायंगल इस एरिया में बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव अपने जीवन में अपनी एफर्ट्स की मदद से काफी अच्छा धन संचय कर पाने में कामयाब हो जाएगा। बात करते हैं इनकी जीवन रेखा की, तो आप यहाँ पर देखेंगे जीवन रेखा काफी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। यहाँ से शुरू होती हुई जीवन रेखा बिल्कुल हथेली के नीचे तक पहुँचती हुई, इस तरह की लंबी जीवन रेखा का होना एक लंबी एज को दर्शाता है। ऐसे व्यक्ति की एज लगभग 80 के आसपास रहने की संभावनाएं रहती हैं। यहाँ पर आप देखेंगे फिश का सिंबल काफी क्लियर बनता हुआ, कुछ इस तरह की बारीक रेखाओं की मदद से एक मछली नुमा आकृति आप यहाँ पर देख पाएंगे। इस तरह का चिन्ह इस एरिया में बनना जीवन में कई बार अचानक धन लाभ देता है। ऐसे व्यक्ति को लंबी दूरी की यात्राएं करने का मौका जीवन में कई बार मिलता है, जिनके केतु पर्वत के ऊपर इस तरह का चिन्ह हो। इनहेरिटेड वेल्थ मिलने की संभावनाएं, इंश्योरेंस से धन मिलने की संभावनाएं भी इस तरह का चिन्ह काफी एनहांस कर देता है। अगर मैं इनके शुक्र पर्वत की बात करें तो यह एरिया आपको उठा हुआ नजर आएगा। उभरा हुआ वीनस माउंट नेटिव को हर तरह की सुख सुविधाएं देता है, लेकिन इस माउंट के ऊपर इस तरह की रेखाओं का होना, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं एक दूसरे को क्रॉस करने वाली रेखाएं और वरी लाइंस का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को रिलेशनशिप्स में दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। मैरिड लाइफ में भी ऐसे व्यक्ति के इंस्टेबिलिटी रहने की संभावनाएं काफी बढ़ जाती हैं। अगर हम यहाँ पर बात करें इनके चंद्र पर्वत की तो यह एरिया आपको दबता हुआ नजर आएगा और चंद्र पर्वत के ऊपर काफी सारी आड़ी रेखाएं होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को थोड़ी एंग्जाइटी की दिक्कत रह सकती है, थोड़ा तनाव ऐसे व्यक्ति को झेलना पड़ सकता है। यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की रेखाएं नजर आएंगी जिनकी वजह से लंबी दूरी की यात्राएं जीवन में काफी अधिक रहती हैं। ऐसी रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव जीवन में कई बार विदेश यात्राएं करने में सक्षम रहेगा। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।